Hello friends, welcome back to my channel NITU'S COOKING HUB. आज मैं आप लोग के लिए एक कप chawal ke aate aur aloo से बनने वाले एक ऐसे चटपटे नाश्ते की रेसिपी लेके आई हूँ, जिसे आप एक बार बनाएंगे तो इसका स्वाद आप कभी भी भूल नहीं पाएंगे और इसके सामने आपको समोसे कचौरी का टेस्ट भी फीका लगेगा। तो आइए इसे बनाते हैं। नाश्ता बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है कढ़ाई। कढ़ाई में मैंने ऐड किया है दो चम्मच ऑयल और साथ में मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ एक छोटी चम्मच जीरा, आधी छोटी चम्मच अजवाइन। और अजवाइन और जीरा थोड़ा सा चटक चुका है तो इस टाइम पे मैंने ऐड किया है दो कप पानी। तो यहाँ पे इसके मेजरमेंट के लिए आप कोई भी कटोरा या गिलास सेट कर ले फ्रेंड। एक चौथाई चम्मच नमक ऐड किया है मैंने। और अभी हम इन सब चीज़ों को मिक्स कर लेंगे और पानी में हमें एक उबाल आने देना है। और यहाँ पे पानी उबल चुका है तो इस टाइम पे मैं ऐड कर रही हूँ एक छोटी चम्मच चिली फ्लेक्स, थोड़ा सा हरा धनिया ऐड किया है कट करके। और अभी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक कप चावल का आटा। तो ये चावल का आटा आपको मार्केट में इजीली मिल जाएगा फ्रेंड। और अभी चावल के आटे को आप थोड़ा-थोड़ा करके ऐड करें पानी में और दूसरे हाथों से इसे लगातार चलाते रहें। इसे हमें दो से तीन मिनट पकाना है और आप देखेंगे कि उतने में ये डो के फॉर्म में आ जाएगा। तो गैस की फ्लेम को अभी आप लो रखें। और यहाँ पे देखें फ्रेंड, दो से तीन मिनट हो गए हैं और ये अच्छे से डो फॉर्म में आ चुका है। तो इस टाइम पे मैंने गैस की फ्लेम को बंद कर दिया है, लेकिन अभी मैं इसे थोड़ा और मिक्स कर दे रही हूँ। और यहाँ पे मैंने इसे एक प्लेट में निकाल दिया है और इसे थोड़ा ठंडा होने दे। तब तक मैंने यहाँ पे लिया है एक कढ़ाई। कढ़ाई में मैंने डाला है दो से तीन चम्मच ऑयल। तो ये घर में जो चम्मच हम यूज करते हैं बस उसी से ऑयल डाला है। एक छोटी चम्मच जीरा ऐड किया है। जीरा यहाँ पे चटक चुकी है तो इस टाइम पे मैंने ऐड किया है दो हरी मिर्च जो कि बारीक टुकड़ों में कटी हुई है। एक इंच अदरक का टुकड़ा ग्रेट करके ऐड किया है। तीन से चार लहसुन की कलियां भी ग्रेट करके ऐड की है मैंने। इसे हम थोड़ा सा पका लेंगे। लहसुन अगर आप नहीं खाते फ्रेंड तो स्किप कर सकते हैं। और यहाँ पे लहसुन अदरक मिर्च थोड़ी सी भुन चुकी है तो इस टाइम पे मैंने ऐड किया है दो से तीन चम्मच प्याज जो कि बारीक टुकड़ों में कटा हुआ है। साथ में मैं ऐड कर रही हूँ दो से तीन चम्मच ही कैप्सिकम, ये भी बारीक टुकड़ों में कट करके ऐड करें। और तीन से चार चम्मच मैं ऐड कर रही हूँ ग्रेट किया हुआ गाजर। अभी हम इन सब्जियों को थोड़ा सा भून लेंगे, तो बहुत ज़्यादा हमें इसे नहीं भूनना है फ्रेंड्स। सब्जियां अभी थोड़ी सी भुन चुकी थी तो इस टाइम पे मैंने ऐड किया है दो चम्मच टमाटर बारीक टुकड़ों में कटा हुआ। तो इसके बीज मैंने निकाल के ऐड किए हैं फ्रेंड, तो इसे भी मैं थोड़ा सा मिक्स कर दे रही हूँ। और इसी के साथ हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो एक छोटी चम्मच मैंने ऐड किया है लाल मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर और एक चौथाई चम्मच मैंने हल्दी पाउडर ऐड किया है। ये हम स्टफिंग के लिए सब्जियाँ और मसाले भून रहे हैं तो इससे हमारे स्टफिंग का कलर काफ़ी अच्छा आएगा। आधी छोटी चम्मच मैंने ऐड किया है गरम मसाला पाउडर और आधी छोटी चम्मच चाट मसाला। साथ में मैंने नमक ऐड किया है तो नमक आप अपने स्वाद अनुसार ऐड करें। और अभी हम इन सब चीज़ों को एक साथ भून लेंगे। तो यहाँ पे मैंने सब्जी और मसालों को दो से तीन मिनट भुना है और ये अच्छे से भून चुके हैं। इस टाइम पे मैंने दो बड़े साइज़ का उबला हुआ आलू लिया है और इसे हम थोड़ा सा ठंडा करके और ग्रेट कर लेंगे और उसके बाद इसमें ऐड करेंगे। तो यहाँ पे आलू में गुठलियाँ हमें नहीं चाहिए फ्रेंड, उससे जो हमारा नाश्ता बनेगा वो फट सकता है। और आलू को डालने के बाद भी आप दो मिनट इसे भून लें। मसाले के साथ जब आलू को भूनेंगे आप तो ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बन जाती है। तो यहाँ पे आप देखें फ्रेंड, मैंने इसे दो मिनट भून लिया है। तो इस टाइम पे मैं ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा हरा धनिया, एक चम्मच कसूरी मेथी ऐड की है और बस इसे फिर से मिक्स कर लिया है और ये हमारा स्टफिंग रेडी है। और इसे मैंने एक प्लेट में निकाल के ठंडा होने के लिए रख दिया है। यहाँ पे जो हमने चावल का डो रेडी किया था वो लगभग ठंडी हो चुकी है, पूरा ठंडा हमें नहीं करना है फ्रेंड। तो अभी हम इसे हाथों से अच्छे से मसल के इसका स्मूथ डो रेडी करेंगे। जैसे हम आटे को गूंथते हैं हमें वैसे ही इसे गूंथना है। अगर आपको लगता है कि ये हाथों पे चिपक रही है तो आप थोड़ा सा ऑयल लेके इसे चिकना करें। तो यहाँ पे मैंने एक छोटी चम्मच ऑयल डाला है और इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है और ये हमारा डो रेडी है। अभी मैंने इस डो से रोटी से थोड़े से बड़े साइज की एक लोई ली है और हाथों पे घुमा के इसे एकदम चिकना लोई बना लें। और अभी मैंने एक बोर्ड पे थोड़ा सा आटा स्प्रिंकल किया है और इस लोई को डाल के आप पूरी के साइज में एक छोटी सी पूरी बना लें। ये देखें फ्रेंड, तो इसे हमें पतला नहीं रखना है, हमें इसे मोटा ही रखना है, जैसे हम पराठा वगैरह बनाते हैं उतना मोटा। और अभी मैंने स्टफिंग ली है और रोटी से छोटे साइज की स्टफिंग को लिया है और यहाँ पे इसे लंबा ऐसे बना के मैंने पूरी के ऊपर डाला है और इसे हम हाथों से इस तरह से पैक करेंगे। जब आप इसे पैक करेंगे, अगर आपको लगता है कि किनारे पे एक्स्ट्रा चावल का आटा ऐसे है तो वो आप उसे हटा सकते हैं। और प्रेस करने के बाद हाथों पे इस तरह से दबाते हुए घुमाते हुए इसे शेप देना है। तो शेप आप अपने हिसाब से किसी भी तरीके का बना सकते हैं फ्रेंड, जो शेप आपको पसंद हो, जो बनाना आपके लिए इजी हो। मैं इसे इस तरह के शेप में बना रही हूँ। और यहाँ पे मैं एक दूसरा और नाश्ता बना रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने हाथों पे ही इसे लंबा ऐसे पूरी का शेप दे दिया है और स्टफिंग को डाल दिया है। और अगर आपको लगता है कि आपका किनारा चिपक नहीं रहा तो आप ऐसे किनारे पे पानी भी लगा सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने फिर से इसे पैक कर दिया है और हाथों पे इस तरह से गोल घुमाते हुए इस तरह से नाश्ते को रेडी कर लिया है। और यहाँ पे मैंने सारे नाश्ते को रेडी कर लिया है। तो अभी हम करेंगे इसे फ्राई।
आज मैं इस नाश्ते को सेलो फ्राई कर रही हूँ फ्रेंड। उसके लिए ऑयल मैंने गर्म होने के लिए डाल दिया था। ऑयल को हमें अच्छे से गर्म करके ही डालना है, कम गर्म ऑयल में बिल्कुल भी नहीं डालना है। और थोड़ी देर में ये सेट हो चुकी थी तो मैंने इसे पलट दिया है। तो आप इसे थोड़ी थोड़ी देर पे ऐसे ही अलटते पलटते हुए अच्छे से फ्राई कर ले। ऊपर से ये एकदम क्रिस्पी हो जाता है, अंदर से एकदम सॉफ्ट होता है। तो ये नाश्ता बनाना बहुत ही आसान है फ्रेंड और एक्स्ट्रा ऑयल बिल्कुल भी एब्जॉर्ब नहीं करता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये नाश्ता हमारा तल चुका है। तो मैंने इसे एक प्लेट में निकाल लिया है और ऊपर से आप देख सकते हैं कि ये कितनी सुंदर दिख रही है। तो ये देखने में जितनी सुंदर लग रही है, खाने में उतनी ही टेस्टी है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें फ्रेंड्स और मुझे कमेंट बॉक्स में बताएँ कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें फ्रेंड्स, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि मेरे आने वाले हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thanks for watching.